नादफणी के काटों से हम कभी नहीं घबराते हैं, सर्पों के फन कुचल कुचल कर हाथों से लहराते हैं, दिल में हलती घाटी बैठे लिये हाथ में फाले हैं, मात्र भूमी पर मिटने वाले सूर वीर मतवाले हैं, सिंग गरजना करते हैं हम आग लगाते पानी में, भाग सूर्मा का होता गर्फों कुर्बान जवानी माथे तिलक लगाती हमको वीर प्रसूता मात आएं वीर सिवा राणास वास की हरी बड़ी हैं का थाएं आख मिचवली बंद करो तुम खौफ नखाते बिल्ली से इक पल में ही चीर फार दे हुक्म मिले कर दिल्ली से ये पंक्तिय भारत के उन वीर समूतों को समर्पित हैं जिनोंने भारत-चीन बार्डर पर गलवान घाटी में अपनी सीमा की वाज़त करते करते सहादत दी हैं नमन है ऐसे वीरों को और पूरा हिंदुस्तान उनको सेल्योट करता है एल एसी के पास गलवान घाटी में भारत और चीन की स देने पड़ गए हमारे 20 जवान सही तो हो गए लेकिन प्यल्ले के 45 सेनिकों को मौत के खाट उदार गए भारत अब बदल चुगा है यह 1962 वारा हिंदुस्तान नहीं है 2020 वाला भारत है नमस्कार मैं हूँ नीरेच सिर्वास्तो और यू और बात करेंगे कि 1962 के भारत और 2020 के भारत में क्या अंतर है 20 अट्टूबर 1962 को सुबह 5 बजे चाइना ने भारत के सीमाओं पर आक्तरमड कर दिया भारत के 10-12,000 जवान और चाइना के 80,000 जवान दोनों सीमा पर हामने सामने थे चाइनीज आर्मी हिंदी चीनी भाई-भाई का नारा लगाते लुए आगे बढ़ रही थी और भारतिये नेत्रित्रो और भारतिये सेना दोनों कफ्यों दिया ठीक एक महिने बार नॉम्बर 21, 1962 को चाइना ने युद्ध विराम पी खोसड़ा किया और भारत ये जंग आर चुगा था आजए देखते हैं कि 1962 की जंग हिंदुस्तान क्यों हार गया था और 1962 के हिंदुस्तान और आज के भारत में क्या अंतर है चाइना दल्वान घाटी से निकलने के लिए सेव पैसेज क्यों खोज रहा है अगर आज युद्ध होता है तो कौन भारी पड़ेगा क्या भारती सेना एडवांटेज में है या चाइना चाहे युद्ध काल हो आथवा सांती का इंटेलिजेंस का बहुत बड़ा रोल होता है सांती अस्थापना में 1962 के जंग में लेफ्टिनेंट जनरल एस पीपी पुराट ने दिल्ली के सीर स्नेत्रित को चाइना की तरफ से बढ़ रहे खतरिक की तरफ इशारा किया था अपनी एक रिपोर्ड भेजी थी कि चाइना सीना सीमा पर तनाव बढ़ा रहा है लेकिन उस वक्त दिल्ली के सीर स्नेत्रित में उनकी बातों पर कोई ध्यान नहीं दिया था आज के हाला तो 1962 के हाला तरफ अलग है भारत जीरो टॉलरेंस की नीती अपना रहा है भारत के अत्याध्वनिक सेटेलाइट्स भारत चीन सीमा अत्वा भारत पागिस्तान सीमा अत्वा पीयोके और जमो एंड कस्मीर में आतन की गदिलिया हो इन पर बहुत पैनी नजर रखती है चप्पे चप्पी की जानकारी भारत के सेटेलाइट्स को होती है जिसकी रिपोर्ट्स भारत के रच्छा सचिव और सीर्स नेत्रित्व के पास भूस दिया दिया और वो उसके अनुसार एक्शन लेते रखे 1962 की जंग में कई बार सीर्स नेत्रित्व को आगाह करने के बाद भारतिय सेना को चीन के खिलाब युद्ध के तयारी के लिए कोई आदेश नहीं दिया गया चीन का सामना करने के लिए कोई रणीलीत नहीं बनाई गई और चीन ने अरुडांचल प्रदेश की सीमा और उत्रांचल की सीमा पर एक साथ हमला बोल दिया जब तक भारतिय सेना संबलती तब तक बहुत देर बो चुपी लेकिन अभी हाला बिल्कुल 1962 से उलट है सन 2016 से ही भारत और चीन की अरुडांचल सीमा पर युद्धक टैंक तैनाद करने के हादेश दे दिये गए थे सुपर सोनी क्रूज मिसाइल ब्रम्होस की तैनादी अरुडांचल और चीन की सीमा पर पो चुकी है इस बार भारत की सेना सीमा पर अत्यादूनिक हतियारों का जमावड़ा कर चुकी है सडकों का जाल और इंफ्रास्टेक्शियर का निर्मानत कर लिया गया है तो 1962 से और आज के भारत में बहुत अंतर आ चुका है एक्सपर्ट्स की नजर में 1962 की पराजय में एक प्रमुख कारण ये भी रहा है कि भारत के सीर्स नेत्रित में वाय सेना इस्तिमाल नहीं की अगर उस समय के सीर्स नेत्रित ने वाय सेना का इस्तिमाल किया होता तो आज हालाद कुछ और ही होते वायुसेना का उस समय इस्तिमाल सिर्फ सैनिकों के पास तक रसत पहुचाने के लिए किया गया युद्ध में नहीं किया गया जो कि भारत की हार काई प्रमुख कारण रहा क्योंकि उस समय भारत की वायुसेना एडवांटेज में थी चाइना हमसे वायु सेना के मामले में काफी पीछे था यादि उनके पास उतने अत्याधुनिक एरक्राफ्ट नहीं थे जितने हमारे पास थे वो हर मौसम में उडान भर सकते थे और जादे पेलोड ले जाने की छंपर चाइना 3rd जनरेशन के एरक्राफ्ट यूज करता है जबकि हिंदुस्तान 4th जनरेशन के एरक्राफ्ट यूज करता है भारत का सुखोई 30 MKI चाइना के सुखोई 27 पर भारी पड़ेगा सुखोई 30 MKI एक साथ 20 लक्षियों को भेच सकता है इसी तरह से मिराज 2000 और राफिल के आ जाने से भारतिय वायु सेना की ताकत बड़ी है और चाइना के J-10, J-11 पर ये हमारे विमान काफी आगे हैं उनसे, काफी उन्नत किसम के हैं अभिनंदन का मिक 29 से पाकिस्तान के F-16 को मार कि रहना ये बहुत बड़ा उधारण है जो ये साबित करता है कि भारत की वायु सेना और उनके पाइलट्स दुनिया में नमबर बन हैं चाइना अपनी भावगोलिक इस्तिती और उची पहाड़ियों पर हवाई पट्टी होने की वज़े से अपने छमता का आधा पे लोड ही ले जा सकता है और आधे इंधन के साथ ही वो पुडान भर सकता है भारतिय वायु सेना चिनूक और अपाचे जैसे अत्याधूनिक हेलिकाप्टर्स का यूज करती है C-17 ग्लोब मास्टर जैसा विमान जो सेना के साजो समान को ले जाकर दौलत बेक ओल्डी सेक्टर में उतर कर उसने इतिहास रश दियाता है इन चीड़ों से भारतिय वाय सेना काफी एडवांडेज में है एक रिपोर्ट के अनुसार भारतिय थल सेना चीन की थल सेना से कई मायनों में काफी आगे है काफी बेहतर इस्तिती में है भारतिय सेना के पास युद्धो का अपार अनुभव है 1962, 1965, 1971, कारगिलवार और खाली में सर्जिकल स्ट्राइक्स ये जो अनुभव है भारतिय सेना को चाइनीज आर्मी के उपर बढ़ प्रदान करता है वहीं चीन की सेना 1989 में महीने भर चले युद्ध में वियतनाम के सेनिकों से युद्ध खाल गया था वियतनाम एक छोटा सा मुल्क है उसके पास में उतने हतिया थे और उतने संसादन थे लेकिन उन्होंने गुरिल्ला और छापामार युद्ध में चाइनीज आर्मी को परास्ट कर दिया था और चाइना एक ही महीने में भाग था 1962 की युद्ध के बाद हिंदुस्तान ने सबक लिया और इसने एक माउंटेन कार्प्स का गठन किया जिन्हें पहाडों में लड़ने का लंबा अनभव है क्योंकि वे पहाडी छेत्रों से ही आते हैं उनको पहाडी मौसम के अनुसार पहाडी भोगोली इस्तित के अनुसार इतना अच्छा ट्रेंड किया जाता है कि वो दुनिया में कहीं भी जाके लड़ सकते हैं और दुनिया की नंबर वन सेना है ऐसी सेना ना अमेरिका के पास है न बृटेन के पास है किसी के पास नहीं है भारतिय सीर स्नेतित्व और भारतिय सेना उस समय हिंदी चीनी भाई-भाई के नारे में फस गई थी और चाइना ने धोखे से हम पर वार कर दिया जब तक हम समलते तब तक बहुत कुछ गवा चुगे थी लेकिन आज कहानी बिल्कुल उलट है आज भारत का सीर स्नेतित्व और भारतिय सेना का थिंग टैंक चाइना के एक एक चाल से वाकिफ है और उनकी हर चाल का काट इंदुस्तान के पास है एक एक चाल को समझ के उसके हिसाब से भारतिय सेना माकूर जबाब देती है 1962 में भारत की पराजय का एक कारण और माना जाता है क्यूबा क्राइसिस क्यूबा क्राइसिस के वक्त अमेरिका और ब्रिटेन का ध्यान उधर लगा हुआ था और चीन ने हम पर खमला बोल दिया हम उतने तैयार नहीं थे क्योंकि हम चीन पर एक दोस्त की तरह से भरोसा करते थे और जब तक अमेरिका अपना युद्ध पोत रवाना करता तब तक चाइना ने युद्ध बिराम की खोशड़ा करते 1962 तक भारत अपने रच्छा बजट पर बहुत कम खर्चा करता था क्योंकि भारत का ऐसा मानना था कि हिंदुस्तान एक सांति प्रिय देश है इसका कीसी से कोई विवाद नहीं है और हमारे सारे पडोसियों से अच्छे संबन्ध होने की वज़े से हम पर कोई हमला नहीं करेगा लेकिन जंगल में सीधे पेड हमेशा ही काटे जाते हैं भारत की इस सिस्थी का लाप चीन और पाकिस्तान ने उठाया और इन्होंने 62, 65 और 71 में हमला बोल दिया जिसके लिए भारती सेना को अपने बहुत सारे सेनिकों को कुर्बान करना पड़ा अगर भारत ने सुरू से ही जीरो टलरेंस की नीती अपनाई होती तो 1962 का युद्ध भारत नहीं हारता भारत की यही सोच सदियों से रही भारत ने किसी दूसरे मुल्क पर कभी आकरमण नहीं किया और हमारी इसी इस्तिती का फायदा करते सिकंदर आया उसके बाद बहुत से विदेशी आकरमण कारी आये जिन्होंने भारत को एक सीधा साधा देश समझ का आकरमण किया लेकिन आज इस्तिती बिल्कुल बदल चुकी है भारत एक साफ्ट से एक हार्ड स्टेट की तरफ अग्रसर है हर एक घटना का हर एक चुनोदी का माकूल जबाब देना जानता है भारत ने पुलवामा अटाइक के बाद बाला कोट का स्ट्राइक किया और अपनी जवानों की स सेनिकों को मोत के घाट उतार कर बदला ले लिया था तो इसलिए भारत आज 2020 का भारत है और ये ना रुकेगा ना जुकेगा ना ठुटेगा आँखों में आँखें डाल के सीधे बात करना सीखिया है हिंदुस्तान भारत का रक्षा बजट आज कई गुना बढ़ गया है भ चांती अस्थापना के लिए सस्त्र होना बहुत जरूरी है पावरफुल बनो इसलिए नहीं कि आप किसी को दबा सको बलकि इसलिए कि आपको कोई दबा न सके कोई आपका लाब न उठा सके वीडियो अगर पसंद आई हो तो किरपिया इसे लाइक कर दे शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल दिल से नीरज को सब्सक्राइब कर दिए ऐसी बहुत सी अच्छी अची वीडियो जो हम बनाते हैं और आपके लिए लेकर आते हैं आपको इसका नोटिफिकेसर मिले इसलिए आप बेल आइकन को दबारा न पुनें मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में